बिरानवे साल की उम्र में लता मंगेशकर ने दुनिया को कहा अलविदा। बॉलीवुड में दौड़ी शोक की लहर। तो दोस्तों नमस्कार, मैं हूं आपके साथ ashish aryan और आप देख रहे हैं abbnews. अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही बेल आइकन का बटन दबा ले। चलिए जानते हैं खबर विस्तार से। बिरानवे साल की उम्र में दुनिया को अलविदा कह दिया है लता मंगेशकर। हम बताते चले आपको कि ये कोरोना पॉजिटिव पाई गई थी। ऐसे में उन्हें मुंबई के ब्रीच कैंडी अस्पताल में भर्ती कराया गया था। सिंगर की हालत को देखते हुए डॉक्टर्स ने उन्हें तुरंत अस्पताल में भर्ती किया था। स्वर कोकिला को कोरोना होने की खबर उनकी भांजी रचना ने दी थी। एएनआई से बात करते हुए उन्होंने उस वक्त कहा था कि लता दीदी की हालत फिलहाल ठीक है। रचना ने आगे कहा था कि उनकी उम्र को देखते हुए एहतियाती कारणों से उन्हें आईसीयू में रखा गया है। कृपया हमारी प्राइवेसी का सम्मान करें और दीदी के लिए प्रार्थना करें। मंगेशकर को lata Mangeshkar जी को इससे पहले नवंबर 2019 में सांस लेने में तकलीफ की शिकायत के बाद अस्पताल में भर्ती कराया गया था। उस समय गायिका की छोटी बहन उषा ने कथित तौर पर कहा था कि गायिका को वायरल इन्फेक्शन हुआ है। अब बता दें कि बिरानवे वर्षीय गायिका ने कई भाषाओं में हजारों से अधिक हिंदी फिल्मों में गाने रिकॉर्ड किए हैं। वहीं 28 नवंबर 1921 में लता मंगेशकर का जन्म हुआ। उन्होंने हिंदी सिनेमा में महत्वपूर्ण योगदान दिया है। लता मंगेशकर को भारतीय सिनेमा में अहम योगदान देने के लिए पद्म भूषण, पद्म विभूषण, दादा साहब फाल्के पुरस्कार समेत कई राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। उनका नाम गिनीज वर्ल्ड बुक रिकॉर्ड में भी शामिल है। उन्होंने बहुत ही छोटी उम्र में ही गायिका की शुरुआत कर दी थी। पिता के निधन के बाद उन पर परिवार की जिम्मेदारी भी आ गई थी। ये सब देखते हुए उन्होंने अपनी गायकी में जीवन आगे बढ़ाया और अभी बिरानवे साल की उम्र में उनका निधन हो गया है। तो आप हमारे साथ बने रहें। आप देख रहे थे abbnews. धन्यवाद।